अलो दोस्तों वेलकम वो खाना मुबारखतों मैं बहुत एक्साटेट हूँ मैं जा रहा हूँ पंजी इस वक में हूँ शटल में जो मणगाओं से पंजी के पीछ में प्लाई करते हैं यह निकि जो जाती हैं तो मैं जा रहा हूं पंजी वहाँ पर हम प्राइब करेंगे जो तो यह लेजंडरी एल्ली का रेस्टोरेंट रेस्टॉरेंड दिली का समय मजजित एरिया में है मस्जित की एरिया में तो वह आया है बरांच उपन हुआ है तो मैं हम लोग वहां पर जा रहे हैं स्ट्राइक करने उनके जाएके तो चले हमार साथ बने रहीगा तो आज मैं हूँ पंजी में सेटेड़े आज का दिन है कि जिस रोड से अब हम जा रहे हैं राइट सेड में रोड एंडवने का राइट सेड में आपको फिर्मस चर्च जो पंजी सिटी की है वो दीखेगी उसके बाद जोड़ा अगे जाकर हम जाएंगे करीम्स में तो यहां पर देखिए यह सरकल है और राइट सेड में आपको मैं दिखाऊंगा जो फ्रमस पंजी की चर्च है और हो अब देखिए यह वो चर्च है इस सरकल है जाने के बाद हमको लेयना है करीम में जाने के लिए दोस्त हमारा पहले पुराने वीडियोस चेक करीगे आगा जैक कि उसमें हमने यहांप पर कंप्लि स्वीं जो की ओल डिलि यहने की पुराने डिली का फेमस करीम लेजंडरी रे स्ट्रानेंट है वह अभी पंजी में एं तो इसगय में अंब कि तो उसके जाएका कॉल फोटाने कि रहां की पिजिल जाएका है कि क्या उर्ण कर आए कि हम हैं पंजी कैपेटल सिटी ऑफ गोवा जुलाई का महिना हैं और बारिश का सीजन चल रहा है तो यहां पर दीके यह जो रोड है सामने यह हमें लेकर जाएगा करीम्स जो पुराने दिल्ली का रेस्टोरंट का ब्रांच पंजी में खुला है सिटी में है बिल्कुल और यह जो बस्टेंड है पंजी का करमा बस्टेंड वहां से बिल्कुल ही वाकेबल है यह 1.2 किलोमेटर्स वाकेबल और यह पार्किंग स्पेस है यह करीम्स का रेस्टोरंट है तब चले चलते हैं अंदर चले चलते हैं तब चलते हैं तो पीपल ते लोक टूलोक जितने हैं तो यहां के यह है करीम्स का रेस्टरेंट इस पंजी नहीं इनका अंदर भी सेक्षिन है तो इनका यह मैन्यू तो हमको यहां पर मुगले डिशीज जो इनके फेमस हैं वो हमको ट्राइ करने हैं यहां पर तो मैंने सुना है इनका बड़ा बड़ा जो होता है चिकन या मटन वो अच्छा होता है और यहां पर बिर्यानी भी देखेंगे ट्राइक करेंगे तो पर किंगे यहां पर्प्राइक करने के अच्छा पर किंगे अच्छा पर अच्छा पर किंगे विश्के भी इनके डिशी जाए इन यहापर के रूल बी फङमज है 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 का कि आँज pirates करते हैं कि भी इनके मैन्यूह मैं इनियू संपने में इनके जो फौंडर सांट qde d है करें के इनकी इनकी स्थी इन इनकी जब फॉंडर और इनकी जो पॉराने अवा संब घुर a जिए जो निवस्पेपर में भी इनकी जो पुब्लिश होएं वो भी अबसातर यह देखिए यह करीम स्पंजी का इनका एंपेंस बहुत ही अच्छा है और अब हमने कि अच्छा एंपेंस है और इसका तो हमने ओर्डर किया है चिकन बिर्यानी यहां की फेमस और चिकन बड़ा जो बड़ा की डिश है मैंने सुनाए कि वह भी फेमस है करीम में और इनकी बिर्यानी कैसी का लुद्फूटा ने इनका जाइका देखने है तो है यह उनकी चटनी है तो यह अलड़ी यहां पर आ चुकी है तो आप यहां बेट कर रहे हमारे डिशिस का आने का आप देखी यहां जाईका हम देखेंगे उन्हों ने बताया कि जो चिकन बढ़ा का डिश होता है ये स्टार्ट अमें आता है इनका तो यहां पर देखिए जिकन बढ़ा आचुका है अब लेकि ये बताया कि तंदूर चिकन और इसमें क्या फर्क है मनें पूचा तो ये हैं और जो थोड़े घृचक शाड़ी के से हाए तर करीम्स yeah की तो पुराने दिल्ली में भी और यहां पर भी यह की सिगनेचर डीश है जो चिकन बड़ा हो गया जिकन जहांगीरी और इनके बिर्यानी और इनके जो बहुत सारे ग्रेवी एटम्स है तो अब हम इंशाला अगली पार जब आएंगे तर्फ टेस्ट किरेंगे उसका तो फिलाल हमने चिकन बड़ा इनका जो जो नेचरदिश है वो और चिकन बिर्या और तो आमने चार पिसीज वाला मंगाया है तो यह दोस्तों जहाब पी चिकन बढ़ा जो होता है मैंने सुनाए कि नॉत इंडिया में बहुत जो मुगले डिशीज में होता है बढ़ा मुंबई में भी बहुत सरे वोतर से मिलता है लिए हमको मुंबई में ट्राय करने का मौक करके बताता हूं कि यह कैसा है तो यहां पर देखिए चिकन बढ़ागा पीस है तो मुने थोड़ी चटनी लगा लिए है जबरस मसाने लग रहे है मझे इसमें अपर ऐसे का के देखते है कैसा है यह जो रोश्टे जो रोश्कियावा चिकन है उसका और जिसका मसाला है तो लेकिन जो मैने पूछा यह तंदूरी चिकन होता है यहां का तुछा निल्बू दाल करूं सब्सक्राइब और यह बड़ा चिकन बड़ा जो होता है यह कम सपैसी होता है तो उन्होंने मुझे बता है तो इसके शाले मसत है इसमें गी का फ्लिवर आ रहा रहा है तो यह गी में रोश किया गया है यहां पर लेकि इसका पीस तो यह मस्त है हरी मिर्च ही जटनी है और हरी मिर्च इसमें मैजोरिटी हरा धन्या है हरादन्या और हरी मिर्च की चटनी है यह जबदस्त है चिकन बड़ा यहां पर मतन बड़ा भी मिलता है दोस्तों इसमें घी का जबदस फ्लिवर है यह मस्त रोस्ट हुआ है दोस्तों यह चिकन बड़ा की दिश है फ्रमडी करीम्स रेस्टरांट में आया हूं मैं जो पुराने दिल्ली का रेस्टरांट गुआ में पंजी में खुला है तो इसका जैका लेने में आया हूं दोस्तों हमारी चिकन बड़ाने आचुके आपी को दिखाऊंगा अभी अच्ड़क अच्ग मन आया हमारी चिकन बड़ाने यह दिखिए कि ज़्शक में आपे दिखिया अपर से जोरी देनी देनाव लेन्स में लाश्टरांट जाविया है विस्ता बोलते हैं बुलीवी प्याज, रोस्टेड प्याज, अब यह हमारी कम्प्रिट चिकन विर्यानी है, इसके साथ जो दही का, उपर से लाल मिच थोरी सी, अब यह, आब लाल मिच विया गया हमारी किकन बिर्यानी, इसमें यह पीस है, मेरिनेटेट पीस लग रहा है, इसमें तोटल तीन पीस है, तो एक बिर्याने में तीन पीस होते हैं, यहां पे देखिए इनकी बिर्यानी है, मसाले, तो चले ट्राई करते हैं, गरम मसाले यहां स्थमाटर सबकुच ही अ करने हैं इस अजयन कम सतच है क्ट आशल दोड़ प्लेवर फुलेवर फुलेवर अगर्मासाल के बनाई हुई रोस्टेट इस में इसको बनाया गया है शबस टैसे सका मसालों का इसस्ट पर ज्यादा सपैसी नहीं मसाले है लेकिन इसका पुरा फलेवर आप है रहते हैं जब जो यहां पर साबूद भी साबूद मसाले भी है लेकिया काली मिर्च और इसका मसाला है और पूरा कंप्लीट फ्लिवर आता है कर चिकन का पिछ दिखते हैं अजिए अजिए अच्छा है यह भी मेरिनेटिड है मसाले देखिए यह भी मस्त है और इनकी फ्लेवर फूल बिर्यानी है सब मस्त ट्राइब है मसाले आपको ज्यादा लग रहे हैं लेकिन यह टेस्ट भी वैसा है इसका मस्त है तो आप ज़रूर ट्राइब करें तो अगर आप आते हैं करीम्स जो बंजी में यहां पर बिलानी बहुत जबरस्त है तो बिर्याने के साथ को यह कुए का रहता मिला यह अलका इसमें उपर से लालमी चिडकी गई ऑज जो सेंधा नमक होता है वो तोड़ा चिडगा गया है इसमें अमस्त हैं इसके पास इसके साथ एक अकमपेंट्मेंट बोल सकते हैं और यह बिर्यानी बहुत ही जबदस्त है बहुत जबरस्ते बिर्यानी है जो अथेंटिक लग रही है एक दम पूरे मसालों में तो कम्बिनेशन है मसाले का दोसों यहां पर हम आये हैं करीम्स में जो पंजी में उनका नया ब्रांच कुला है जो पुराने दिल्ली जामा मस्जित की जो एरिया है है वहां पर जो करीम से लेजेंट्री रेस्टोरंट उसका पंजी सिटी में भी गोवा पंजी में उनका ब्रांच खुला और यहां की बिर्यानी बहुत जबरस्त अलहंदुल्ला हमको जबरस्त खाने में बहुत ही लजीज है और फ्लेवर फुल भी है आप लेगे राइस और मेरे निटी चिकन बहुत ही जबरस चिकन बिर्यानी थी और इसके पहले हमने जो मैंने आपको दिखाया चिकन बड़ा वह भी जबरस था तो यह यहां के जाइके हैं बहुत ही हुम्दा 1923 से रेस्टोरंट है तो मैंने सिफ सुना था इसका नाम दिल्ली में है तो जब यह में पंजी में खुला है तो हमने सोचा कि हम इसको पीचला एक दिन जरूर ट्राइक करेंगे और आज हमको मौका मिला आने का पंजी और इनके रेस्टोरंट में इनके जाइके का लुद्फ फूट आने का यह चिकन बिर्यानी बहुत जबरस प्लेवफुल है तो अगर आप आते हैं पंजी में तो मुगले डिशीज चिकन बिर्यानी के लिए जब जरूर आएं करीम्स में मस्त है तो यह था करीम्स पुराने दिल्ली होटेल का जाइकाव गोवा में हमारे चनला जरूर सब्सक्राइब करेंगा खाना मुबारक और टैप करेंगंटी का एकॉन गंट को टैप करें सब्सक्राइब करें खाना मुबारक अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें तो चले चलते हैं तो यह आप देखिए इनके उपर का सेक्षन है करीम्स जो पंजी में है आप देखिए इनके इंटिरियर है यह उपर का सेक्षन है हम लोग में जो खाना काया वो लिच्छे का सेक्षन था तो यह स्पेश्यस है बहुत और दोस्तों चाहां पर आते हैं फाइनल पार्ट की तरफ यह खाने के बाद एक जो जैसे बाकी होटल रेश्चोरेंट्स में आपको सौंफ जो होता है महुत फ्रेशन है बोल दीजे उसको या तो जो पाचन यानि की डाजेशन के लिए उपको बोल सकते हैं तो यह कंप्लेटली एक मिक्चर है तो चले इसको खतम करते हैं यहां का जैका दोस्तों जमकर यानि की बड़ा बारिश गिर रही है भी इस वक्त में हूं बाहर करीम्स के हमने अभी अभी यहां के अंदर का जैका देखा और दबरस था चिकन मिर्यानी बहुत दबरस प्लेवोफुल और चिकन बड़ा होता है इनका स्पेशालिटी है वो भी मस था तो चलते हैं अगे अगर आप इस तरह के यहां इस रोड़ से अगर आप स्टेट जाएंगे आपको ऑन आपको फेमस चर्च है पंजी सिटी में वहां पर आप जा सकते हैं ने तो अगर आप लेट लेंगे तो आप में रोड के तुरू अगर स्टेट जा लिए पी सब पारकिंग यह सब यह जो शामने आप देख रहे हैं यह पेड पारकिंग ए जो फोर विलर देख रहे हैं और यहां पर मैं जो मैंने पूछा तो यहां पर पेड़ पार्किंग है 40 रुपीस और यहां पर मुझे इन्होंने बता है कि अगर यहां पर आप जो गाड़ी पार करते हैं तो 40 रुपीस है जो पार्किंग का टिकेट या रेसिप्ट आपको जो दोस्तों हमाच आल को जरूर सब्सक्राइब करें खाना मुबारक को टैप करें बेल अकन नुमाइब के लिए ने जाएके ट्रेवल और फूड के बारे में बोलता हूं तो अगर आपके जो भी कमेंट्स हैं आप मुझे जो सुझाओ देना चाहते हैं कि कम कैसे बैटर कर सकते हैं वीडियो या कुछी भी अगर जो सजेशन्स हम कर सकते हैं चोटी चीज़े जो होती है या बड़ी कुछ भी हमको बताइए जरूर और घंटी का इकॉन को जरूर टैप करें बैल आकन को टैप करने से आपको नोटिफिकेशन्स मिलेंगे हमारे जब भी नए वीडियो आ